बड़ी खबर रांची से आ रही जहाँ पर मुख्यमंत्री आवास ईडी की टीम पहुँच गई। आपको बता दें, सीएम हाउस के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतज़ाम किए गए हैं। मुख्यमंत्री आवास के बाहर धारा 144 लगा, लगाई गई है। साथ ही राजभवन और ईडी दफ्तर के बाहर भी धारा 144 लागू कर दी गई है। तो बड़ी खबर राजधानी रांची से, जहाँ पर मुख्यमंत्री आवास पहुँची है ईडी की टीम। और आपको बता दें कि पूछताछ होनी है मुख्यमंत्री hemant soren से। इससे पहले ही सीएम हाउस के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतज़ाम कर दिए गए हैं। और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं रांची से एक्सक्लूसिव तस्वीरें, जहाँ पर मुख्यमंत्री आवास के बाहर कड़े सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। तमाम जो अधिकारी हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। सीएम हाउस के बाहर धारा 144 लागू कर दी गई है। तो एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप राजधानी रांची से। और आज ईडी की टीम पहुँची है। एक बजे से पूछताछ होनी थी और ईडी की टीम पहुँच गई है मुख्यमंत्री आवास। और आपको बता दें कि जो ईडी के अधिकारी हैं वो सीएम हाउस अंदर चले गए हैं, जहाँ पर उनसे अब पूछताछ की जाएगी मुख्यमंत्री hemant soren से। तो ये तस्वीरें आप एक्सक्लूसिव राजधानी रांची से देख रहे हैं। और दूसरी बड़ी खबर भी राजधानी रांची से है, जहाँ पर मुख्यमंत्री हाउस पहुँचे हैं और मुख्य सचिव मंत्री मिथिलेश ठाकुर और बेबी देवी भी उनके साथ पहुँचे। आपको बता दें, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता भी मौजूद है। कांग्रेस विधायक जयमंगल सिंह, उनके साथ विधायक शिल्पी नेहा तिर्की भी मुख्यमंत्री आवास पहुँची हैं। तो देखिए, ईडी की टीम पहुँची है, उससे पहले इन तमाम मंत्री और विधायक भी पहुँचे हैं, जहाँ पर मुख्यमंत्री ने इन तमाम मंत्रियों और विधायकों से भी बातचीत कर रहे हैं। तो ताबड़तोड़ जो बैठकें हैं वो भी मुख्यमंत्री आवास में चल रही है। तो विधायक शिल्पी नेहा तिर्की भी पहुँचे, उनके साथ मंत्री बन्ना गुप्ता है, जयमंगल सिंह कांग्रेस विधायक पहुँचे हुए हैं। और तो आपको बता दें कि सीएम हाउस मुख्य सचिव भी पहुँचे हैं, मुख्यमंत्री से उन्होंने बातचीत की है। जो ताजा राजनीतिक हालात बन रहे हैं राजधानी रांची में, उसके मद्देनजर ताबड़तोड़ बैठक भी कल से ही हम देख रहे हैं, लगातार मुख्यमंत्री आवास में बैठकें चल रही है। और हमारे साथ राजधानी रांची से संदीप लाइव जुड़े हुए हैं। संदीप, आज सुबह से ही हमने देखा, अगर, अगर सुबह की छोड़ दें, कल भी हमने देखा मुख्यमंत्री आवास पर लगातार बैठकों का दौर जारी रहा। आज भी सुबह तमाम नेता और मंत्री पहुँचे और अब जो ईडी की टीम है वो पहुँच गई है। कितने गाड़ियों से ईडी की टीम पहुँची है?
जी, ईडी के जो अधिकारी हैं वे मुख्यमंत्री आवास पहुँच गए हैं और एक दर्जन से अधिक गाड़ी की सुरक्षा के बीच में ईडी के जो अधिकारी थे वे मुख्यमंत्री आवास पहुँचे हैं। आपको दिखलाना चाहेंगे मुख्यमंत्री आवास के बाहर का जो नज़ारा है, जो पुलिस की जो चौकसी है, जो चाक चौबंद जो व्यवस्था की गई है सुरक्षा के, वे मुख्यमंत्री आवास के बाहर देखने को मिल रही है। हालाँकि कल पहले से ही जानकारी थी कि ईडी के अधिकारी आज एक बजे मुख्यमंत्री से पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचेंगे और अब से 10 मिनट पहले ही जो ईडी के अधिकारी हैं वे मुख्यमंत्री आवास पहुंच चुके हैं और उनसे पूछताछ होगी। यदि पूछताछ का या पूरा मामला को देखा जाए तो जमीन घोटाले से जुड़ा हुआ यह मामला है, जिस पर ईडी के अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को लगभग 10 सम्मन भेजे थे और यह दसवां सम्मन था जिसके अनुसार मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री आवास का चयन किया था और यहाँ पे एक बजे ईडी के अधिकारियों को बुलाया था। यही वजह है कि मुख्यमंत्री आवास के बाहर ये जो चाक चौबंद आप व्यवस्था देख रहे हैं वो की गई है। 144 धारा है वह मुख्यमंत्री आवास के बाहर लगाई गई है ताकि यहाँ पे कोई भी पांच लोग से अधिक इकट्ठा नहीं हो सके। हालांकि आप देख सकते हैं सीधी तस्वीरों में मुख्यमंत्री आवास जहां पे है कांके रोड में, वहां दोनों छोर जहां मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचती है जो रास्ते, वहां पे बैरिकेटिंग कर दी गई है और इस रास्ते को ब्लॉक कर दिया गया है।
जी
और अब ईडी के अधिकारी यहाँ मौजूद हैं उनसे पूछताछ के लिए। हालांकि इससे पहले यदि बात की जाए तो कल भी जो गठबंधन के विधायक दल की जो बैठक थी देर रात मुख्यमंत्री आवास में आयोजित हुई थी और मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में यह बैठक हुई। कई चीजों पर यहाँ पे चर्चा हुई है। हालांकि सबकी सहमति यही है कि हमारे जो गठबंधन के मुख्यमंत्री hemant soren हैं और आगे भी मुख्यमंत्री वही रहेंगे, पर इसके अलावा यदि किसी तरह की विकट परिस्थिति आती है तो उन परिस्थितियों से निपटने के लिए भी कई रणनीति कल की बैठक में बनाई गई है।
जी
वहीं यदि कांग्रेस जो गठबंधन के साथी हैं, यानी कांग्रेस, जेएमएम और आरजेडी, तीनों की सरकार यहाँ पे है गठबंधन की, और जो कांग्रेस के प्रभारी झारखंड प्रभारी हैं मीर साहब, वे भी राजधानी रांची परसों रात में ही पहुंचे हैं और कहीं ना कहीं इन सभी चीजों पे उनकी भी पैनी नजर है। कल वे भी अपने कांग्रेस विधायक दल की जो बैठक थी अपने विधायकों के साथ बैठक की थी। यदि ईडी की पूछताछ के बाद यदि कोई विकट परिस्थिति आती है तो उनका स्टैंड क्या होगा। हालांकि कल की जो बैठक अपने विधायकों के साथ की थी उसके बाद जो गठबंधन के विधायक दल की बैठक थी वह मुख्यमंत्री आवास में आयोजित की गई थी और मुख्यमंत्री आवास में जो बैठक थी उसकी समाप्ति के बाद कहीं ना कहीं सभी विधायकों ने एक स्वर में यह कहा है कि
संदीप, एक और यहाँ पे बड़ा सवाल है। देखिए, लगातार बैठकें चल रही है, तमाम विधायक मंत्री भी मौजूद होते हैं, मुख्यमंत्री hemant soren की अध्यक्षता में बैठक होती है और उसके बाद जेएमएम प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और वो कहते हैं सब कुछ ठीक है, हमारी आस्था hemant soren में है, वही सीएम रहेंगे। कल की बैठक में एक दिलचस्प बात थी कि hemant soren की पत्नी बैठी हुई थी उस मीटिंग में और जेएमएम के नेता इस पर क्या कुछ कह रहे हैं?
जी, अभी तक की यदि पर, राजनीतिक परिप्रेक्ष्य की बात की जाए तो कई लाइन पे बात हो रही है कि यदि कोई विकट परिस्थिति आती है तो मुख्यमंत्री जो बातें अभी तक निकल के आई है उसके अनुसार देखा जाए तो यदि आ, आ, उस तरह की कोई भी परिस्थिति आती है तो कल्पना सोरेन का भी नाम मुख्यमंत्री ने, जो जानकारी सूत्रों से मिल रही है, कल की बैठक में हुई थी कि मुख्यमंत्री ने वो कल्पना सोरेन का भी नाम लिया है।
जी
पर आगे देखना होगा कि क्या सबकी सहमति उस पर बनती है या नहीं, क्योंकि अब तक जो देखा जाए, जो गठबंधन के जो विधायक है उनका साफ तौर पे कहना है कि सभी कुछ ठीक है और हर एक परिस्थिति से वे लड़ने के लिए तैयार हैं।
जी।
और कहीं ना कहीं जो विधायक हैं गठबंधन के, उनका साफ तौर पे निशाना बीजेपी सरकार पर है और उन्होंने या कह सकते हैं आरोप भी लगाया गया बीजेपी पर लगाया है कि उनके इशारे पर ही ये सारे काम हो रहे हैं और हम डरने वाले नहीं हैं, ना ही झुकने वाले हैं।
जी।
हर एक जो परिस्थिति आएगी उसका हम सामना करने के लिए तैयार हैं। तो देखना होगा ईडी की जो पूछताछ है उसके बाद यह स्पष्ट हो पाएगा, क्योंकि यदि पिछले दिनों की बात करें तो इसी माह के 20 जनवरी को ईडी के अधिकारी इसी मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे और घंटों मुख्यमंत्री से पूछताछ हुई थी और देर रात मुख्यमंत्री से पूछताछ के बाद ईडी के अधिकारी यहां से लौट गए थे। हालांकि उसके बाद मुख्यमंत्री स्वयं इसी सड़क पे निकल के चौराहे पर उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित किया था और उन्होंने साफ लहजे में कहा था कि वे ना तो पहले कभी झुके हैं और ना आगे कभी झुके हैं। तो देखना होगा आज की जो कार्रवाई, ईडी की जो पूछताछ है, पूछताछ के बाद क्या आगे की झारखंड
संदीप, देखिए कार्रवाई तो हो ही रही, लगातार पूछताछ भी की जा रही है, दसवां समन भी भेजा गया है और आज पूछताछ जारी है। लेकिन इस बीच अगर बीजेपी देखे तो बीजेपी काफी आक्रामक है। जो प्रदेश अध्यक्ष है बाबूलाल मरांडी, वो कभी पोस्टर जारी करते हैं, निशिकांत दुबे जो सांसद हैं वो लगातार हमलावर हैं, वो तो कह देते हैं राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए झारखंड में।
यदि इस पूरे राजनीति को देखा जाए तो कहीं ना कहीं विपक्ष भी सरकार पर कई इन चीजों को लेकर हमलावर होते नजर आ रही है। हालांकि कल अरगोड़ा थाने में भी मुख्यमंत्री के लापता होने का एक मामला बीजेपी के जो नेता थे वे दर्ज कराने पहुंचे थे, जिसके बाद बीजेपी ने बीजेपी पर यदि जेएमएम की बात करें तो जेएमएम ने पलटवार करते कहा था कि यदि इस तरह की अनगरल जो बयानबाजी या जो कार्रवाई बीजेपी की तरफ से हो रही है तो हम उनके ऊपर मानहानि का भी जो मुकदमा है वह दर्ज करेंगे। तो कहीं ना कहीं दोनों तरफ से जो सियासत हलचल चल रही है उसमें आरोप प्रत्यारोप का भी दौर जारी है, जहां सत्ता पक्ष विपक्ष पे आरोप लगा रही है, वहीं विपक्ष सत्ता पक्ष पर यह आरोप लगा रही है। लोग जो बीजेपी के लोग हैं, चाहे सांसद हो विधायक हो, उनका कहना है कि मुख्यमंत्री इस ईडी की जो कार्रवाई है या जो पूछताछ है उससे क्यों भाग रहे हैं, ईडी के प्रश्नों का सवाल के जवाब का क्यों नहीं वे जवाब दे रहे हैं। पर सत्ता पक्ष की यदि बात करें तो जेएमएम का साफ तौर पे कहना है कि उन्होंने पहले ही समय ईडी को दे दिया है कि 31 तारीख को वे एक बजे से पूछताछ के लिए आ सकते हैं। तो ऐसे में आरोप लगाना कहीं ना कहीं गलत होगा। और इसके बीच आज ईडी के अधिकारी पहुंचे हैं मुख्यमंत्री आवास, मुख्यमंत्री से पूछताछ के लिए, और यह मामला जमीन घोटाले से जुड़ा हुआ है और इसकी तफ्तीश के लिए यानी पूछताछ के लिए ईडी ने अब तक मुख्यमंत्री को 10 सम्मन भेजे हैं और इससे पहले 20 जनवरी को इसी मुख्यमंत्री आवास में पूछताछ हुई थी और आज एक बार फिर ईडी के अधिकारी मुख्यमंत्री आवास पहुंचे हैं पूछताछ के लिए। जी
संदीप, एक और यहाँ पे बड़ा सवाल होता है कि देखिए चुनाव अब कुछ दिन बाद होने हैं, कुछ ही कुछ ही महीने में अब उसकी घोषणा भी कर दी जाएगी, तो लगातार जेएमएम की तरफ से कहा जा रहा है कि जो विरोधी हैं उनके ऊपर ये कार्रवाई हो रही है और बीजेपी कहती है कि अगर आप भ्रष्टाचार करते हैं तो कार्रवाई तो होगी ही। और पिछले बार जब CM hemant soren से पूछताछ की गई थी तो उस दौरान उनके कार्यकर्ता पूरे प्रदेश भर में आंदोलन किया था, तो ऐसे में चुनाव को देखते हुए कितना अहम हो जाता है hemant soren से ये पूछताछ होना?
आज कहीं ना कहीं यदि सत्ता पक्ष के विधायकों की बात करें तो वह बीजेपी पर यह आरोप लगा रही है कि चुनाव नजदीक है, रही वजह है कि इन जो कार्रवाई है ईडी के द्वारा ये कार्रवाई की जा रही है। हालांकि अब भी यदि आप बात करें तो आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री आवास के बाहर सुरक्षा बढ़ाई गई है और मुख्यमंत्री आवास के बाहर, राजभवन के बाहर और ईडी दफ्तर के बाहर 144 धारा भी लागू की गई है। पिछले यदि 20 जनवरी की बात करें तो जेएमएम के कार्यकर्ता मुख्यमंत्री आवास के दाहिने और बाएं दोनों जगह पर एकत्रित हुए थे और कहीं ना कहीं इस कार्रवाई के दरमियान में सुबह से जब तक ईडी की कार्रवाई चली थी तब तक डटे रहे थे। यही वजह है कि इस बार आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री आवास के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है और कोई भी कार्यकर्ता, क्योंकि 144 धारा लागू की गई है मुख्यमंत्री आवास के बाहर भी, राजभवन के बाहर और ईडी दफ्तर के बाहर। यही वजह है कि दूर दूर तक कोई भी कार्यकर्ता यहाँ पे इस बार नहीं दिख रहे हैं। सिर्फ पुलिस के जो जवान हैं, पुलिस के जो अधिकारी हैं, सुबह से ही गश्त कर रहे हैं। जिले के जितने बड़े अधिकारी हैं वे लगातार इन चीज़ों का मॉनिटरिंग कर रहे हैं और सुरक्षा की भी जो व्यवस्था की गई है उन पर उनकी पैनी नज़र है। एहतियात के तौर पे आप दूसरी तरफ दिखलाना चाहेंगे जो वज्र वाहन की गाड़ियां हैं वो सब भी यहाँ पे मौजूद है। फायर ब्रिगेड की जो गाड़ियां हैं वो मौजूद हैं। मुख्यमंत्री आवास तक जितने भी रास्ते पहुंचते हैं उन सभी रास्तों में बैरिकेटिंग की गई है और दोनों तरफ से रास्ते को ब्लॉक किया गया है ताकि जब तक ईडी की यहाँ पे कार्रवाई चलती है तब तक किसी तरह के जो लोग हैं या फिर किसी तरह के वाहन का प्रवेश इस रास्ते पे नहीं होगा। और आपको बतलाना चाहेंगे मुख्यमंत्री आवास राजधानी रांची के कांके रोड में स्थित है। यही वजह है कि रूट डाइवर्ट भी किया है। इस रास्ते से जितनी गाड़ियां प्रवेश करती है उनको दूसरे रास्ते से डाइवर्ट किया गया है ताकि इन ईडी की जो पूछताछ चलेगी उस समय किसी तरह की यहाँ पे व्यवधान उत्पन्न ना हो। पुलिस के जवानों की तैनाती कल रात से ही की गई है ताकि सुरक्षा में किसी तरह का कोई जो चूक ना हो। और यही वजह है कि डीसी, एसएसपी, आईजी, डीआईजी सभी इन चीज़ों की खुद ही मॉनिटरिंग कर रहे हैं और ईडी के अधिकारी मुख्यमंत्री आवास में प्रवेश कर चुके हैं।
बिल्कुल संदीप, और जिस तरीके से तस्वीरें दिखाई दे रही है और मुख्यमंत्री आवास के बाहर की वाकई में कहा कहा जा सकता है कि सुरक्षा व्यवस्था कड़े कर दिए गए हैं।
और जो
आप हमारे साथ बने रहिए और हम अपने दर्शकों को एक बार फिर से अपडेट करवा देते हैं कि ईडी की टीम मुख्यमंत्री आवास पहुंच गई है, जहां पर hemant soren से पूछताछ की जा रही है और उनके हाउस के बाहर, मुख्यमंत्री आवास के बाहर सुरक्षा के कड़े इंतजाम भी किए गए हैं। इसके साथ ही राजभवन की बात कर लें या फिर ईडी दफ्तर की बाहर बात कर लें तो वहां पर भी कड़े सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं, क्योंकि जब पिछली बार पूछताछ की गई थी मुख्यमंत्री hemant soren से तो उस दौरान उनके जेएमएम के जो कार्यकर्ता हैं वो सड़कों पर उतर गए थे और पूरे प्रदेश भर के जो अलग अलग 24 जिले हैं वहां पे जोरदार प्रदर्शन किया था। ईडी के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई थी। यहां तक कि केंद्र की मोदी सरकार के खिलाफ आरोप लगाया गया था कि विपक्ष के ऊपर मोदी सरकार जानबूझ के कार्रवाई कर रही है, जहां चुनाव हारती है जो विपक्ष के बड़े नेता हैं उनके ऊपर ये जानबूझ के कार्रवाई की जाती है। और लगातार हमने बिहार में भी इस तरह की तस्वीरें और, और आरोप देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे में कड़ी सुरक्षा इस बार ईडी के अधिकारी मांग की है, जो राज्य सरकार के प्रशासन है उनसे मांग की है और उसके बाद कड़ी सुरक्षा लगाई गई है। एक सौ धारा एक सौ चौवालीस लगाई गई है मुख्यमंत्री आवास के बाहर, ईडी दफ्तर के बाहर और राजभवन के बाहर। एक बार फिर हमारे संदीप जुड़े हैं। संदीप, ये बताइए कि राजभवन से राज्यपाल से मुलाकात करके hemant soren दिल्ली गए थे और फिर जब वो वापस लौटे और कल महात्मा गांधी की प्रतिमा पर गए, उन्होंने माल्यार्पण किया, श्रद्धांजलि दी और उन्होंने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि देखिए कार्रवाई होती रहेगी, कोई दिक्कत नहीं, हम लड़ेंगे, हम महात्मा गांधी के विचारों को मानने वाले हैं, ना कि नाथूराम गोडसे के विचारों को मानने वाले। तो उनके बयान और उनके जो कल लहजे थे बाकी आ, कह सकते हैं काफी खुश दिखाई दे रहे थे, यानी वो तैयार हैं कि हम ईडी से भी लड़ेंगे और जनता के बीच भी जाएंगे।
आ, मुख्यमंत्री ने इससे पहले भी कई बार अपने बयान दिए थे कि ना तो वे झुकेंगे और ना ही रुकने वाले हैं। इससे पहले भी यदि आप गौर कीजिएगा, 20 जनवरी को जब ईडी के अधिकारी मुख्यमंत्री से पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे और पूछताछ के बाद जब ईडी के अधिकारी यहां से रवाना हो गए थे, उसके बाद लगभग पाँच मिनट के अंतराल में ही मुख्यमंत्री अपने इसी मुख्यमंत्री आवास से बाहर निकले थे, निकले थे और आगे जो चौक आपको दिख रहा है, जो सूचना भवन चौक है, वहां पे मुख्यमंत्री खुद चौक पे उपस्थित होकर अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करने का काम किया था और साफ लहजे में मुख्यमंत्री ने कहा था कि इससे पहले ना तो कभी झुके हैं और आगे भी ना कभी झुकेंगे। हर एक परिस्थितियों का वे डट के मुकाबला करेंगे और जो राज्य की जनता है उनका आशीर्वाद उनके साथ है। और यही वजह है कि आज जो ईडी के जो अधिकारी पूछताछ के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचे हैं, इससे पहले भी कल की यदि बात करें तो मुख्यमंत्री खुद बापू वाटिका जो मोराबादी में स्थित है वहां पे पहुंचे थे श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए और वहां पे भी उन्होंने लोगों को संबोधित किया था कि जो भी फैसला होगा उसमें उनका जो जो ईडी की जो कार्रवाई है या फिर जो उनके तरफ से जो पूछताछ होगी उसमें ना तो वे पीछे हटने वाले हैं और हर एक सवालों का जवाब भी उनकी तरफ से दिया जाएगा। पर जिस तरीके से कल देर शाम बैठक भी हुई और सर्वसम्मति से एक बार फिर से विधायक दल की बैठक में निर्णय हुआ है कि मुख्यमंत्री hemant soren ही हैं और आगे भी मुख्यमंत्री hemant soren ही रहेंगे। सभी एकजुट जो गठबंधन के विधायक थे वे दिख रहे थे, जिसमें कांग्रेस, जेएमएम और आरजेडी के जो मंत्री हैं सत्यानंद भोक्ता, वे सारे कोई मौजूद थे। और बैठक समाप्त होने के बाद भी कई लोगों ने यह आरोप लगाया कि विपक्ष की इशारे पर यह पूरी कार्रवाई हो रही है, पर उन हरेक चीजों का वे डटकर मुकाबला करेंगे और पूरा गठबंधन एक साथ है। पर आज अब ईडी की जो अधिकारी हैं वे पहुंचे हैं मुख्यमंत्री से पूछताछ के लिए और पूछताछ के बाद ही यह स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर पूछताछ के बाद अब क्या होगा या फिर झारखंड की जो राजनीति है किस दिशा में करवट लेगी। जी।
बिल्कुल संदीप, आप हमारे साथ बने रहिए, लेकिन अपने दर्शकों को एक बार फिर अपडेट करवा देते हैं कि ईडी के अधिकारी मुख्यमंत्री आवास पहुंच चुके हैं, जहां पर hemant soren से पूछताछ की जा रही है। और लगातार पिछले बार जब उनसे पूछताछ की गई थी तो करीब सात से आठ घंटे आठ घंटे पूछताछ की गई थी और उसके बाद फिर दोबारा उन्हें समय दिया गया था कि उनतीस से इकतीस जनवरी के बीच आप बताएं कि आप कब आप हमें हमें हम पूछताछ करने के लिए आए, और जिसके बाद उन्हें आज का समय दिया गया। और इस बीच आपको बता दें कि झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मुख्यमंत्री आवास से बाहर निकले हैं। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री संवैधानिक रूप से सहयोग कर रहे हैं और हम लोग एकजुट हैं, एक साथ हैं, सभी लोगों का समर्थन मुख्यमंत्री hemant soren के साथ है। तो देखिए, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने बड़ा बयान दिया है। मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचे थे सुबह, बातचीत की मुख्यमंत्री hemant soren से और अब बाहर निकल गए हैं। बाहर निकलने के दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि मुख्यमंत्री संवैधानिक रूप से सहयोग कर रहे हैं जांच में, हम लोग एकजुट हैं, एक साथ हैं, हमारा समर्थन सीएम hemant soren के साथ है।
ये सारी परिस्थितियों से हम लोग बिल्कुल मजबूती के साथ इन परिस्थितियों के विरुद्ध खड़े हैं और लोकतांत्रिक मूल्यों को हर कीमत में बचाएंगे और जो जनता ने बहुमत दिया है, अंतिम पायदान पे जो व्यक्ति खड़े हैं, उनकी आशा विश्वास, उनके जीवन के मूल्यों के उत्थान के लिए सरकार बनी है, वो अपने दायित्व का पूरा निर्वाह करें।
भैया थोड़ा मोबाइल नीचे कीजिए ना, थोड़ा मोबाइल आ रहा है। ठीक है। हाँ ठीक, thank you.